हेलो दोस्तों, welcome to horror vibes. आज मैं आपको trip के दौरान घटी गई कुछ घटनाएँ बताने वाला हूँ। ये सारी घटनाएँ सुनने में बहुत ही ज़्यादा मिस्टीरियस और अजीब है, तो आप लोग वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले मैं ये बता दूँ कि अगर आप चैनल पर नए हैं और आपको horror stories और मिस्टीरियस स्टोरीज सुनना पसंद है तो आप horror vibes को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आपके साथ भी कोई अजीब सी घटना घटी हो तो वो सारी घटनाएँ आप मुझे मेरे INSTAGRAM पर भेज सकते हैं। अपने INSTAGRAM का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। साथ ही वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, मुझे कमेंट करके ये भी बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी और मैं अगली वीडियो किस टॉपिक पर बनाऊं। इस वीडियो का टारगेट रखते हैं 500 लाइक्स। तो ज़्यादा टाइम ना लेते हुए वीडियो को करते हैं शुरू और खो जाते हैं अंधेरों में। यह पहली घटना जिस आदमी के साथ घटी है उसका नाम स्नैप था और अब आगे की घटना मैं आपको स्नैप के पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊंगा। मेरा नाम स्नैप है, मैं साउथ कनाडा का रहने वाला हूँ। ये घटना मेरे साथ 1980 के करीब घटी थी, जब मैं अपने दोस्तों के साथ एक छोटी सी trip पर गया था। मेरा एक दोस्त था जिसका नाम बॉक्स था। बॉक्स को trip वगैरह पे जाना बहुत अच्छा लगता था। मैंने उससे कई बार बोला कि एक बार मेरे साथ भी trip पर चलो, लेकिन वो किसी कारणवश trip पर जा नहीं पाता था। अक्सर उसको कोई ना कोई काम आ जाता था, ऑफिस वर्क या घर की कोई ऐसी परेशानी जब जाना मुमकिन ना हो। लेकिन वो देखता था कि मैं लगातार ट्रिप्स पर और अपने दोस्तों के साथ घूमने जाता था, तो मुझसे अक्सर यही बोलता था कि एक बार मैं भी उसके साथ trip पर चलूँ। ऐसी एक सिचुएशन आई कि जब उसके घर पे कोई भी नहीं था, सब कुछ एकदम नॉर्मल था, तो मैंने उसे trip पर चलने के लिए बोला। वो मान भी गया और हम लोग फिर trip पर चलने के लिए राज़ी हो गए। हमने प्लान बनाया था कि हम साउथ कनाडा से नॉर्थ कनाडा की तरफ ट्रैवल करेंगे और वहाँ पर ढेर सारी पहाड़ियों को विजिट करेंगे, जो कि देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत थे। वो हमारी साथ में पहली trip होने वाली थी। उससे पहले मैं बॉक्स को करीबन 6 से 7 सालों से जानता था, लेकिन ऐसा कभी मौका ही नहीं बना कि हम दोनों एक साथ trip पर जा सकें। हर बार की तरह मैंने अपना सारा सामान पैक किया। बॉक्स की मेरे साथ ये पहली trip थी, तो मैंने उसको एक पूरा प्लान बताया कि हम कब कहाँ से जाएंगे और कहाँ पर हम स्टे करेंगे। हमारी ये पूरी trip करीबन 10 दिन की होने वाली थी। बॉक्स ने मुझसे कहा कि वो अपने साथ अपने एक दोस्त एंड्रू को भी लेना चाहता है, तो मैंने उससे कहा कि ठीक है। फिर मैं और बॉक्स, एंड्रू, हम तीनों लोग trip पर जाने के लिए रेडी हो गए। एंड्रू भी बॉक्स को करीबन 5 सालों से जानता था। मैंने भी कई बार बॉक्स के मुंह से एंड्रू का नाम सुना था, लेकिन कभी भी उससे बातचीत नहीं हुई थी। जब मैं पहली बार एंड्रू से मिला तो उसका बर्ताव मुझे काफ़ी अजीब लगा था। काफ़ी शांत रहता था, लेकिन उसे भी trip पे जाना बहुत अच्छा लगता था।
बॉक्स से ज़्यादा घुल मिल के बात करता था और मुझसे बात करते वक्त उसको अजीब सा डर लगता था। मैंने इसके बारे में बॉक्स से बात की थी तो उसने बोला कि वो ज़्यादा लोगों से बात नहीं करता, इसलिए उसको लोगों से बात करने में थोड़ा बहुत डर लगता है। मैंने उसकी बात सुनी और फिर उसको इग्नोर किया और फिर हम लोग साथ में trip पर चलने लगे। जहाँ पर हम लोग का घर था, वहाँ से एक नज़दीकी स्टेशन था। हम सब स्टेशन पर गए, टिकट ली और ट्रेन पर ही बैठे हुए थे। हमें नॉर्थ कैनेडियन के वेप्रो नाम के एक माउंटेन पर जाना था, जो वहाँ का एक सबसे हाईएस्ट माउंटेन था। वहाँ से नज़ारा बताते हैं कि बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखता है। मैं बहुत पहले एक बार वहाँ पर जा चुका था, लेकिन यादें थोड़ी धुंधली हो चुकी थी, तो मैंने बॉक्स से बोला कि एक बार फिर से वहाँ पर चला जाए। उसने कहा ठीक है। ट्रेन से जाने में वहाँ पर करीबन एक दिन लगता था। मैं, बॉक्स और एंड्रू तीनों लोग ट्रेन पर बैठे हुए थे। रात का वक्त था, बॉक्स सो गया था, मैं भी हल्की फुल्की नींद में ही था। उस वक्त रात के करीबन एक या दो बज रहे थे। ट्रेन चल रही थी। मुझे बहुत ज़ोर की प्यास लगी और रात में मेरी आंखें खुली तो मैंने देखा कि एंड्रू अपनी सीट पर नहीं है। मुझे लगा कि शायद वो फिर कहीं गया होगा, तो फिर मैं पानी पी के दोबारा सो गया। लेकिन उस वक्त मुझे नींद नहीं आ रही थी। मैंने सिर्फ अपनी आंखें बंद की हुई थी। बॉक्स मेरी आंखों के सामने बैठा हुआ था। एंड्रू को गए हुए करीबन बीस मिनट से ज़्यादा हो चुके थे। मतलब जब मेरी आंखें खुली उसके बीस मिनट तक तो एंड्रू वहाँ पर नहीं था, और उसके पहले वो कितनी देर से गायब है मुझे बिल्कुल भी नहीं पता था। मेरी उसकी ज़्यादा बातचीत भी नहीं होती थी, लेकिन फिर भी मुझे उसकी चिंता होने लगी। मैंने बॉक्स को उठाया। मैंने उससे बताया कि एंड्रू यहाँ पर है नहीं। बॉक्स काफ़ी ज़्यादा गहरी नींद में था। वो उठा और उसने बोला कि यहीं कहीं पर होगा, तुम सो जाओ, चलती ट्रेन में वो कहाँ जाएगा। और बॉक्स इतना बोल के दोबारा सो गया। मैं फिर से दस मिनट तक वहीं पर इंतज़ार करने लगा, लेकिन एंड्रू दोबारा नहीं आया। मैं खुद उसे ढूंढने के लिए गया। ट्रेन के जिस बोगी में हम लोग बैठे हुए थे वो पूरी खाली थी, और मैं फिर बाकी बोगियों में जब गया तो उसमें भी कुछ ही लोग बैठे हुए थे। हम लोग शायद ट्रेन की उस बोगी में बैठे थे जो एकदम आखिरी थी। हमारी पीछे एक और बोगी थी जो शायद नॉर्मल बोगियाँ थी, जिसकी हमने टिकट नहीं ले रखी थी। वो एकदम खाली थी, क्योंकि उस बोगी में अक्सर शॉर्ट रूट वाले लोग ही बैठा करते थे। मैं उसको उसी बोगी में ढूंढने गया। मैंने देखा कि एंड्रू उसी बोगी की एकदम पिछली वाली सीट पर बैठा हुआ किसी से बातें कर रहा है। मुझे वो साफ साफ दिखाई दिया। मुझे उसका चेहरा बिल्कुल नहीं दिखाई दिया जिससे वो बात कर रहा था, लेकिन वहाँ पर सच में कोई था। उसकी हाइट एंड्रू से थोड़ी सी छोटी थी। एंड्रू की बैक साइड मेरी तरफ थी और वो जिससे बात कर रहा था वो दूसरी तरफ था। मैंने साफ साफ देखा था कि उसने एंड्रू के कंधे पर हाथ रखा हुआ है और मुझे उसके हाथ साफ साफ नजर आए थे।
जब मैं बोगी के अंदर एंटर किया और एंड्रू का नाम बुलाया तो वो तुरंत पीछे मुड़ के देखने लगा। जैसे ही एंड्रू ने पीछे मुड़ के देखा, वो जिससे भी बातें कर रहा था उसने अपना हाथ हटा लिया और वो एंड्रू के पीछे ही खड़ा था। मैंने एंड्रू से कहा कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, मैं तुम्हें बहुत देर से ढूंढ रहा हूँ। उसने बहुत ही डरते हुए बोला कि कुछ नहीं, मैं तो बस यहाँ पर बैठने आया था, मुझे अजीब लग रहा था। उसने जब ये जवाब दिया तो मुझे बहुत हैरानियत हुई, वो कुछ अजीब बातें कर रहा था। फिर मैंने कहा उससे कि तुम बात किससे कर रहे हो? उसने कहा कि किसी से भी नहीं, लेकिन मैंने साफ साफ देखा था कि उसके पीछे कोई खड़ा है। मैं धीरे धीरे एंड्रू के पास जाने लगा और जब मैं एंड्रू की दूसरी तरफ पहुंचा तो वहां पर कोई भी नहीं था। हालांकि वो ट्रेन की बोगी के एकदम कोने में खड़ा था, वहां से किसी का भी जाना मुमकिन ही नहीं है, लेकिन वो चीज़ वहां से गायब हो गई थी। मैंने साफ साफ उसे देखा। जब मैंने एंड्रू के चेहरे पर देखा तो उसके चेहरे पर एक अजीब सी घबराहट थी, माथे से पसीना निकल रहा था, वो अपनी आंखें मुझसे छुपा रहा था। मैंने उससे पूछा कि तुम ठीक हो ना? उसने कहा हाँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। वहाँ पर सच में कोई खड़ा था जो कि उससे बात कर रहा था। मेरा कोई वहम नहीं था, लेकिन मैं खुद को समझाने की कोशिश कर रहा था कि शायद मेरी ही आंखों का धोखा हुआ हो, लेकिन चाह कर भी मैं अपने आप को ये चीज़ समझा नहीं पा रहा था। मैंने अगले दिन बॉक्स को इसके बारे में बताया। उसने कहा कि शायद ये मेरा कोई वहम होगा। तो फिर मैंने उसको नज़रअंदाज किया और फिर हम लोग दोबारा अपनी trip को कंटिन्यू करने लगे। थोड़ा दूर जाके हम लोग उस पहाड़ी पर भी पहुंच गए जहां पर हमें जाना था और वहां से काफ़ी अच्छा व्यू दिख रहा था। हम लोगों ने पूरी सुबह से लेकर शाम वहीं पर ही गुजारी। वहाँ से कुछ ही किलोमीटर दूर एक होटल था। हम सब वहीं पर गए और हमने एक रूम लिया। मेरा बियर पीने का मन था तो मैंने अपने लिए एक बियर मंगाई और उसे पीने लगा। ब्रॉक्स और एंड्रू बियर नहीं पीते थे, इसलिए उन्होंने अपने लिए एक नॉर्मल ड्रिंक मंगाई और हम लोग बैठ के बातें कर रहे थे। उस वक्त भी एंड्रू एकदम शांत था। मैंने एंड्रू से खुल के पूछा कि तुम आखिर मुझसे बात क्यों नहीं करते हो, तुम्हें क्या दिक्कत है? उसने इस बात का कोई जवाब ही नहीं दिया। उसने कहा कि मुझे बस लोगों से बात करना उतना अच्छा नहीं लगता है। थोड़ी बहुत बात हुई और फिर हम लोग सोने के लिए चले गए। रात में करीबन एक से दो बजे के बीच मैंने देखा कि एंड्रू कहीं पर उठ के जा रहा है। मुझे फिर वो चीज़ दिखाई दी। इस बार मैं दोबारा एंड्रू के पीछे गया और मैंने देखा कि वो एक काली परछाई से बातें कर रहा था। मैंने फिर उस काली परछाई को देखा। उस काली परछाई की हाइट उतनी ही थी जितनी मुझे ट्रेन में नजर आई थी। और जब मैं थोड़ा और रोशनी में गया तो मैंने देखा और वो वही चीज़ थी जिससे वो बातें कर रहा था। दरअसल वो एक लड़की थी, उसके लंबे बाल थे और उसने एक हुडी पहन रखा था। दिखने में वो एक छोटी बच्ची लग रही थी। मैंने एंड्रू को साफ साफ देखा और वो उससे काफ़ी देर तक खड़े होकर बात कर रहा था। एंड्रू की बॉडी लैंग्वेज से ऐसा लग रहा था कि वो बहुत ज़्यादा डरा हुआ है और वो घबराया भी हुआ है। मैं तुरंत भाग के अपने कमरे में गया जहाँ पर ब्रॉक्स लेटा हुआ था। मैंने उसे बुलाया। वो भी नींद में था, लेकिन इस बार मेरे बुलाने पे वो जल्दी आ गया। ब्रॉक्स ने एंड्रू को देखा और साफ साफ हम लोगों ने उसे काली परछाई से बात करते हुए देखा।
जब ब्रॉक्स ने एंड्रू को बुलाया तो एंड्रू फिर हमारी तरफ घूमा और मेरी और ब्रॉक्स की आंखों के सामने से ही वो काली परछाई हवा में गायब हो गई। मैंने ब्रॉक्स को बताया कि एंड्रू के साथ कुछ ना कुछ अजीब ज़रूर हो रहा है। उसने मेरी बात पर विश्वास किया। उसके बाद एंड्रू जब कमरे में आया तो वो फिर से डरा हुआ था। मुझसे और एंड्रू से अपनी आंखें छुपा रहा था। लेकिन एंड्रू ने फिर उससे दोबारा पूछा तो उसने बताया कि उसको उसकी छोटी बहन नज़र आती है जो बचपन में मर गई थी। जब ये बात उसने हम दोनों को बताई तो हम दोनों हैरान हो गए। उसने बताया कि उसकी छोटी बहन का एक्सीडेंट हो गया था और वो गलती से छत से नीचे गिर गई थी और वो एंड्रू की वजह से ही गिरी थी, क्योंकि एंड्रू ने मजाक मजाक में उसे धक्का दे दिया था और उसी वक्त ऑन द स्पॉट ज़मीन पर गिरने की वजह से उसकी मौत हो गई। उस दिन के बाद से एंड्रू को अक्सर वो दिखाई देती है और वो उसे ये कहती है कि वो उसे मार डालेगी। इसके बारे में एंड्रू ने अपने पेरेंट्स को भी बताया था, लेकिन उसके पेरेंट्स उसकी बात पर विश्वास नहीं करते हैं और वो इसी वजह से हमेशा डरा रहता है। एंड्रू का ये भी कहना था कि उसकी छोटी बहन उसके अलावा और किसी को नज़र भी नहीं आती है, लेकिन इस बार हमने उसे देख लिया था। वो ये बात बताते हुए रोने लगा और और ज़्यादा घबराने लगा। रात में चौंक के उठ जाता था। मैंने ब्रॉक से बोला कि हमें इस trip को यहीं पर कैंसिल करना चाहिए और वापस चलना चाहिए, एंड्रू की हालत ख़राब हो रही है। उसने कहा ठीक है। पता नहीं क्यों पर एंड्रू अचानक से और ज़्यादा घबराने लगा था। वो उसकी पहली trip थी और शायद इसीलिए वो डरा हुआ था, क्योंकि पहली बार वो अपने घर के कंफर्ट जोन से बाहर आया है और अब उसे ऐसा लग रहा था कि उसकी छोटी बहन उसे मार डालेगी। ये एंड्रू का कोई वहम नहीं था, क्योंकि उस काली परछाई को मैंने और ब्रॉक्स हम दोनों ने साफ साफ देखा था। इसके बारे में फिर हमने उसके पेरेंट्स से भी बात की और फिर उसके पेरेंट्स ने कई डॉक्टर्स को और चर्च पे भी दिखाया ताकि फादर उसकी हेल्प कर सके। उसके बाद मेरी एंड्रू से कोई भी बातचीत नहीं हुई। मैं ब्रॉक्स से अक्सर उसके बारे में पूछा करता था, लेकिन ब्रॉक्स ने बताया कि उस घटना के बाद से एंड्रू ने उससे मिलने से मना कर दिया और फिर उसको एंड्रू के बारे में कोई भी जानकारी नहीं मिली। उसकी हालत कैसी थी किसी को कुछ भी नहीं पता। वो अचानक से गायब हो गया। कई बार ब्रॉक्स एंड्रू के घर भी गया तो उसके पेरेंट्स कहते थे कि वो मिलना नहीं चाहता है। उसके पेरेंट्स का भी बर्ताव ब्रॉक्स के अगेंस्ट कुछ ज़्यादा ही ख़राब था। उन्हें लगता था कि ब्रॉक्स एंड्रू को बिगाड़ रहा है और ये सब अफवाहें हैं। एंड्रू को उसकी बहन नहीं नज़र आती है, लेकिन ये सब जो कुछ भी था सच था। हमने उसके पेरेंट्स को भी बहुत समझाने की कोशिश की, लेकिन नतीजा कुछ भी नहीं निकला। आज एंड्रू कहाँ है मुझे और ब्रॉक्स को नहीं पता, लेकिन मैं और ब्रॉक्स जब भी मिलते हैं अक्सर एंड्रू के बारे में और उस trip के बारे में बात किया करते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा अजीब थी। उस घटना के बाद मैं और ब्रॉक्स कई बार trip पर गए, लेकिन ये घटना हम कभी भी भूल नहीं पाएंगे।
तो दोस्तों, ये थी trip के दौरान घटी गई एक पहली घटना। अब मैं आपको एक दूसरी घटना बताने वाला हूँ। ये दूसरी घटना मैंडा और उसके दोस्तों के साथ घटी थी और अब आगे की घटना मैं आपको मैंडा के पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊंगा। मेरा नाम मैंडा है। ये घटना तब घटी थी जब मैं कॉलेज में थी। ये घटना सन 2000 की है। मैं और मेरे तीन दोस्त, हम लोग एक ही कॉलेज में साथ में पढ़ते थे। एक बार हमारे कॉलेज में प्लान बना कि सब लोग कॉलेज के सारे स्टूडेंट्स के साथ एक कॉलेज trip पर जाएंगे। हम तीन लोग भी उस trip का एक हिस्सा थे। मेरी बाकी दो दोस्तों का नाम आलसरा और आवारा था। हम तीनों लोग इससे पहले भी साथ में कॉलेज trip पर जा चुके हैं और हमने वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा एंजॉय किया था। इस बार हमारे कॉलेज का लास्ट ईयर था, तो हम इस मौके को हाथ से जाने नहीं देना चाहते थे। इसलिए हमने सोचा कि हम एक बार फिर से कॉलेज trip पर चलते हैं। उसके बाद सब लोग अपने अपने रास्ते हो जाएंगे, पता नहीं हम जल्दी मिले भी ना मिले। इसलिए हम लोग सब साथ में चलने का प्लान बना रहे थे। हमने भी अपना नाम कॉलेज trip के उस लिस्ट में रखवा लिया जिसमें सबका नाम लिखा हुआ था। हमारे बैच के काफ़ी बच्चे थे जो हमारे साथ जाने वाले थे। हम लोग बहुत से लोगों को जानते थे, लेकिन हम तीन लोग ज़्यादातर साथ में रहते थे। हम लोगों ने अपना सारा बैग पैक किया और कॉलेज की उसी बस पे जाकर बैठ गए जो कि trip के लिए हम लोग को ले जाने वाली थी। जब हम लोग उस बस में बैठे तो उसकी हालत को देख के लग रहा था कि वो बहुत ज़्यादा पुरानी है और उसकी कंडीशन ठीक नहीं है। इसके बारे में हम लोगों ने मैनेजमेंट से बताया भी, पर उन्होंने बताया कि trip को ले जाने के लिए जिस बस को उन्होंने बुलाया था वो बस किसी कारणवश नहीं आ पाई है। बैकअप के लिए यही एक बस थी। हम लोग फ़िलहाल इस बस से अपनी लोकेशन पर जाएं। जल्द से जल्द जिस बस को बुक किया था वो हमारे लोकेशन पर पहुंच जाएगी और फिर वहाँ से वो वाली बस हमें हर जगह ले जाएगी। हम लोगों ने कहा ठीक है, और उसके बाद हम लोग उस बस में जाकर बैठ गए। उस बस का ड्राइवर ज़्यादा बूढ़ा नहीं था, उसकी एज करीबन थर्टी से थर्टी फाइव की ही थी, लेकिन वो ज़्यादा बात नहीं करता था। बस बहुत ही बुरी तरीके से भी चला रहा था। बस की कंडीशन देख के बिल्कुल भी नहीं लग रहा था कि वो बस ज़्यादा प्रेशर झेल पाएगी। हम लोगों ने कई बार उससे कंप्लेन भी की कि वो बस को धीमे चलाए, तो उसने बहुत ही ज़्यादा रूडली रिप्लाई किया। शायद उसका मूड किसी वजह से ख़राब था। खैर, हम तीनों लोग बस की एकदम पिछली सीट पर बैठे हुए थे और एक दूसरे से बात करते हुए ज़ोर ज़ोर से हंस रहे थे। इस trip के दौरान हम तीन अलग अलग लोकेशन पर जाने वाले थे। पहली लोकेशन में हमें हाइकिंग करनी थी, दूसरी लोकेशन में हमें एक लेक को विज़िट करना था और तीसरी लोकेशन में हम एक बहुत ही अच्छी जगह कैंपिंग करने वाले थे।
पहली लोकेशन पर तो हम लोग पहुँच गए। हम लोगों ने अच्छे से उस माउंटेन पर हाइकिंग भी की और हमने अच्छे से अपना टाइम एंजॉय किया। और दोबारा जब हम अपने बस पर लौटे तो वो वाली नॉर्मल बस जो हमने बुक की थी वो पहले से ही वहाँ अवेलेबल थी। पुरानी वाली बस वो ड्राइवर जा चुके थे। हम लोग जब नई वाली बस पर बैठे तो अपनी दूसरी लोकेशन के लिए जाने लगे। दूसरी लोकेशन काफ़ी दूर थी वहाँ से, तो हमें उस लोकेशन में जाने में करीबन सात से आठ घंटे लगने वाले थे। हम सब उसी बस में बैठे हुए थे। रात काफ़ी ज़्यादा हो गई थी। trip पे बहुत ही आम बात है कि अगर आप कहीं पर घूमने जाएं और रास्ता भूले ना, ऐसा बहुत कम ही होता है। ऐसा ही कुछ हमारे बस ड्राइवर के साथ भी हुआ। हालांकि वो लोकेशन बहुत अच्छे से जानता था, लेकिन रोड ख़राब होने की वजह से उसने एक गलत टर्न ले लिया और हम लोग किसी दूसरे रास्ते पर चले गए। रात काफ़ी ज़्यादा हो रही थी। उस दूसरे रास्ते में काफ़ी बड़े बड़े जंगल थे और हाईवेज काफ़ी ज़्यादा बड़े थे। वो रास्ता वहाँ पर जाने के लिए बिल्कुल भी नहीं था। जहाँ हमें जाना था वो रास्ता भी उसी जगह जाता था, लेकिन वो एक जंगल से होते हुए जाता था जो कि करीबन दो घंटे लंबा था। लेकिन हमारे बस ड्राइवर के पास और कोई ऑप्शन नहीं था, इसलिए हम लोग उसी हाईवे से जा रहे थे। बस ड्राइवर ने हमारी सेफ्टी के लिए दरवाज़ों को लॉक कर दिया और हमारी सेफ्टी के लिए हमारे साथ एक गार्ड भी था जो कि उसी बस में बैठा हुआ था। हम लोग चुपचाप बस से जा रहे थे। पता नहीं क्यों, पर हमारे मेन टीचर ने बोला कि हम बस के सारी खिड़कियों को बंद कर दें। उनकी बात मान के हमने वैसा ही किया। बस ड्राइवर चुपचाप बस को चला रहा था। एकदम शांति थी और अंधेरा, हमें सिर्फ आगे का हाईवे दिखाई दे रहा था। लेकिन बस में कुछ और भी बच्चे थे जो ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहे थे और हंस रहे थे। उनको बाकी के लोग शांत करा रहे थे, लेकिन वो लोग शांत नहीं हो रहे थे। बस ड्राइवर जब उस बस के हॉर्न को बजा रहा था तो उस हॉर्न के बजाने की आवाज़ पूरे हाईवे और जंगल में गूंज रही थी। उस हाईवे के बीच में हम ही एक थे जो कि चुपचाप बस चले जा रहे थे। थोड़ा और देर चलने के बाद वो हाईवे की रोड अपने आप ख़राब हो गई। अचानक से रोड कैसे ख़राब हो गई हमें समझ में नहीं आया। जब उस ख़राब रोड पे बस ड्राइवर बस को चला रहा था तो पूरी बस थोड़ी बहुत हिल रही थी। उसमें बहुत बड़े बड़े गड्ढे भी थे। समझ में नहीं आया कि अचानक से ऐसी कंडीशन कैसे हो गई। हम लोग की लगभग आंख लग गई थी और हम लोग सो ही गए थे, लेकिन फिर भी हम सब जग गए थे। पूरी बस में वो बच्चे दोबारा शोर मचाने लगे। उनके शोर मचाने की वजह से पूरी बस उठ गई और फिर हम लोग उस हाईवे को देखने लगे। पता नहीं क्या हुआ, थोड़ी देर चलने के बाद बस एक गड्ढे में पहुंची और उस गड्ढे में बस का टायर फट गया और बस वहीं पर ही रुक गई। हमारी कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। हम थक भी गए थे। शायद ये trip हम कभी ना भूल पाए। बस का टायर पंचर होने की वजह से बस ड्राइवर तुरंत नीचे उतरा और उसने चेक किया तो बस के एक टायर बहुत ही बुरी तरीके से ख़राब हो चुका था।
उसने बोला कि बस के टायर को रिप्लेस करना पड़ेगा। वो बस बीच जंगल में ख़राब हुई थी। बस के टायर को बदलने के लिए हम सबको बस से नीचे उतरना पड़ता, लेकिन उस सिक्योरिटी गार्ड ने हम सब लोगों को नीचे उतरने से मना किया क्योंकि वो जगह हमारे लिए ठीक नहीं थी, पर हमारे पास और कोई ऑप्शन नहीं था, इसलिए हम नीचे उतरे। सब लोग नीचे उतर के आए। उस वक्त हम लोग करीबन तीस लोग थे और सब बस में साथ में ही बैठे हुए थे। जब हम लोग बस से नीचे उतरे तो हमने जंगल को फिर बाहर से देखा। इतने बड़े बड़े पेड़ हमने पहले कभी नहीं देखे हैं। हमारा पूरा सामान बस के अंदर ही रखा हुआ था और हम सब बस के बाहर थे। हल्के फुल्का लोग बात भी कर रहे थे। उनके बात करने की आवाज़ जंगल में हल्की फुल्की गूंज रही थी और वो लड़के जो अक्सर चिल्ला रहे थे वो बस से बाहर निकलते ही ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगे और उनकी चिल्लाने की आवाज़ भी बहुत ज़्यादा तेज़ गूंज रही थी। हम सब लोगों ने फिर गुस्से में उन्हें शांत कराया और फिर वो लोग शांत हो गए। बस ड्राइवर ने कहा कि बस के टायर को बदलने में करीबन बीस मिनट लगेगा, तो हम लोग फिर वहीं पर ही खड़े थे। धीरे धीरे सब लोग एक एक करके वहाँ से दूर होते गए। कोई बस के अंदर बार बार चढ़ रहा था तो कोई पेड़ को देखने के लिए दूर जा रहा था। सब बस से थोड़ी थोड़ी दूर जाते हुए चले गए। हालांकि सिक्योरिटी गार्ड ने किसी को भी ज़्यादा दूर जाने के लिए नहीं बोला था, लेकिन फिर भी सब लोग जा रहे थे। मैं, मैंडा और विरा, हम तीनों लोग भी बस से थोड़ा सा दूर गए ताकि हम जंगल को हल्का फुल्का एक्सप्लोर कर सकें। तभी हम तीनों लोग थोड़ा आगे की तरफ गए जहाँ पर बस जाने वाली थी। वहाँ पर तीन चार बड़े बड़े पेड़ थे जो कि आपस में जुड़े हुए थे। हमने पहले कभी भी इतना बड़ा पेड़ नहीं देखा था। हम तीनों लोग जब उस पेड़ के पास गए तो हमने देखा कि उस पेड़ के कुछ ही दूरी पीछे बड़ी बड़ी झाड़ियाँ हैं और उन झाड़ियों के पीछे एक पूरा का पूरा कस्बा बसा हुआ था। इतना बड़ा कस्बा हमने कभी भी नहीं देखा। उस कस्बे में करीबन दस घर थे, लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा शांत था। घर काफ़ी ज़्यादा पुराने थे, देखने में लग भी नहीं रहा था कि वहाँ पर कोई रहता होगा। लेकिन जिस हिसाब से और जितनी साफ सफाई से वो कस्बा था और वहाँ पर सामान रखे हुए थे, लग रहा था कि वहाँ पर रोज़ लोग रहते हैं। जंगल में एकदम अंधेरा था। अंधेरे में अगर कोई ढंग से भी देखे तो वो किसी को दिखाई ना दे, लेकिन हम तीनों लोगों ने उसे देख लिया। हम तीनों लोगों ने आपस में बात की कि हमें चल के वहाँ पर देखना चाहिए कि कौन रहता है, शायद हमें वहाँ पर थोड़ी देर के लिए कुछ आराम मिल जाए और हम लोग एक्सप्लोर भी कर लेंगे। अवरा को काफ़ी ज़्यादा डर लगा और वो कह रही थी कि वो वहाँ पर नहीं जाएगी, वहाँ पर जंगली जानवर भी हो सकते हैं। लेकिन हम दोनों लोग उसे मना रहे थे चलने के लिए। काफ़ी देर मनाने के बाद वो वहाँ पर चलने के लिए राज़ी हो गई और फिर हम लोग उस कस्बे के अंदर गए। हमारे जो बाकी दोस्त थे उनकी बात करने की आवाज़ और वो भी हमें घूमते हुए नज़र आ रहे थे, तो हमें लगा नहीं था कि हम ज़्यादा दूर आए हुए हैं। हम लोग जब उस कस्बे के पास गए तो वहाँ के सारे घर एकदम सुनसान थे। थोड़ा दूर ही खड़े थे हम लोग। किसी भी घर में दरवाज़ा नहीं था और कुछ घर में दरवाज़ा था तो वो भी खोला हुआ था। एकदम शांत, जैसा लग रहा था कई सालों से वहाँ पर कोई आया ही ना हो। लेकिन सारी चीज़ें इतनी साफ सफाई से और इतने अच्छे से रखी हुई थी, जैसा लग रहा था कि वहाँ पर रोज़ कोई ना कोई आता हो।
हम दोनों लोग वहीं पर ही खड़े हुए थे। मैंने आवाज़ दी, यहाँ पर कोई है? मेरी आवाज़ वहाँ पर गूंजी, पर वहाँ से कोई भी नहीं निकला। अवरा बहुत ज़्यादा डरी हुई थी। उसने कहा कि हमें यहाँ से चलना चाहिए, मुझे यहाँ पर कुछ ठीक नहीं लग रहा है। तभी मैंने उसे दोबारा रुकने के लिए बोला। मैंने कहा, रुको, हम अभी यहाँ पर थोड़ी देर और रुकते हैं। मैं अवरा से बात कर ही रही थी, इतने में अरसला उनमें से एक घर के अंदर चली गई और वहाँ पर देखने लगी कि वो पूरा घर खाली था, सब कुछ एकदम शांत था। पूरे घर में एक अजीब सा अंधेरा। लेकिन अवरा ने बोला कि उसे ऐसा महसूस नहीं हुआ कि वो वहाँ पर अकेली है। उसे ऐसा लग रहा था कि उस घर के अंदर उसे कोई देख रहा है। जब उसने ये बात बताई तो मैं बहुत ज़ोर से हंसने लगी। मैंने कहा कि तुम्हारा ये वहम है। उसने भी अपने साथ घटी इस घटना पर विश्वास नहीं किया और फिर हम लोग उस कस्बे के थोड़ा सा और अंदर गए। जब हम लोग उस कस्बे के दो तीन घर और अंदर आ गए थे तो हमने देखा कि उस कस्बे के अंदर से अजीब सी आवाज़ें आ रही हैं। ऐसा लग रहा था कि कोई खामोशी से चुपचाप बातें कर रहा है और वो हमारे बारे में ही बातें कर रहा था। हम लोग उस चीज़ को सुन सकते थे। हम लोगों ने आवाज़ भी दी कि आप लोग कौन हो, बाहर निकलो, हमसे बात करो, लेकिन कोई भी नहीं आया। देखते ही देखते उस कस्बे के घरों के सारे दरवाजे अपने आप खुलने और बंद होने लगे और हमने ये चीज़ साफ साफ देखी। ये चीज़ देख के हम लोग एकदम डर गए थे और हमारी आंखों के सामने ही उस कस्बे से एक एक करके काली परछाइयाँ एक घर से निकल के दूसरे घर के अंदर जा रही थी और ये हम तीनों लोग देख के डर गए। हमें हमारी आंखों पर देखी गई चीज़ों का विश्वास भी नहीं हो रहा था। अवरा और अरसला दोनों लोग डर गई थी, लेकिन मैंने खुद को थोड़ा संभाला। हमें लगा कि शायद हमारा कोई वहम है, लेकिन एक साथ तीन लोगों को एक जैसा वहम नहीं हो सकता है। मुझे मेरी देखी गई चीज़ों पर विश्वास तो हो रहा था, लेकिन फिर भी मुझे ये सब एकदम सपने जैसा लग रहा था। मैंने उससे कहा कि कोई बात नहीं, हम लोग यहाँ से चलते हैं। फिर हम लोग धीरे धीरे वहाँ से बाहर निकलने लगे। हम लोग इस बार वहाँ से निकलने में बहुत ज़्यादा डर रहे थे, क्योंकि हम लोग काफ़ी ज़्यादा अंदर आ चुके थे। धीरे धीरे जब हम लोग वहाँ से जा रहे थे तो हमें ऐसा लगा कि वो सारी काली परछाइयाँ हमारे पीछे ही चल रही हैं। हम जब पीछे घूमे तो ऐसा ही था, वो सारी परछाइयाँ हमारे पीछे ही थी और हमारे पास ही आ रही थी। हम लोग जितना तेज़ी से भाग रहे थे वो उतना ही तेज़ी से हमारे पीछे आ रही थी और तभी हमें ऐसा महसूस हुआ कि हमारे आगे भी कोई है। हम तीनों लोग एक साथ किसी चीज़ से लड़े और नीचे भी गिर गए, पर आगे कोई भी चीज़ नहीं थी। ऐसा लग रहा था कि कोई पारदर्शी दीवार थी जिसमें हम तीनों लोग एक साथ जाके टकरा गए और नीचे गिर गए। वो तीनों काली परछाइयाँ हमारे सामने ही थी और वो पूरा का पूरा कस्बा अंधेरे में डूबा हुआ। वो परछाइयाँ हमारे पास ही आ रही थी और हम लोग ज़ोर से चिल्लाने लगे। हम जैसे ही चिल्लाए तभी हमें एक और आवाज़ आई और हम तीनों लोग चिल्लाने लगे। चिल्लाते ही हम तीनों लोगों ने अपनी आंखें बंद कर ली और हम लोग बहुत ज़्यादा डर गए थे। हमारे चिल्लाते ही हमें एक और आवाज़ सुनाई दी।
वो आवाज़ किसी और चीज़ की नहीं, उसी बस की थी जिससे हम लोग आए थे। उस बस की आवाज़ इतनी तेज़ थी कि वो पूरे जंगल में गूंजी। उस बस की आवाज़ के साथ साथ सब कुछ एकदम शांत हो गया। जैसे हम तीनों लोगों ने अपनी आंखें खोली, वो काली परछाई और वो पूरा कस्बा वहाँ से गायब हो चुका था और सिर्फ वही बड़े बड़े पेड़ थे जो कि जंगल में होते हैं। हम तीनों लोग एकदम डर गए थे। हमने जो कुछ भी देखा एकदम सच था। हम अपनी आंखों द्वारा देखी गई चीज़ पर विश्वास नहीं कर पा रहे थे। तभी उस बस ड्राइवर ने दो तीन बार और सिग्नल दिया, जिससे हमें ये तो पता चल गया था कि बस का टायर बन चुका है और अब धीरे धीरे सब बच्चे बस के अंदर वापस जा रहे हैं। हम लोग को काफ़ी लेट हो गया था। सिक्योरिटी गार्ड हम लोग को ढूंढ भी रहा था। हम ही तीन थे जो वहाँ पर नहीं पहुँचे थे। हम तीनों लोगों ने जो कुछ भी देखा, हम लोग बहुत ज़्यादा डरे हुए थे, कांप रहे थे और अपने द्वारा देखी गई चीज़ को किसी को बता भी नहीं पा रहे थे। जब हम तीनों लोग बस के अंदर चढ़े तो पता चला कि हम ही तीन लोगों के लिए वो हॉर्न बजाया गया था और सब लोग बस के अंदर पहुंच चुके थे। हमें वहाँ से गए हुए आधे घंटे से ज़्यादा हो चुके थे और सब लोग हमें ढूंढ रहे थे। लेकिन जब हम लोग उस कस्बे के अंदर थे और हमारे साथ जो भी चीज़ें हुई, ये सब बस कुछ ही मिनट की लगी, तो हमें लगा नहीं कि हमें इतनी देरी हो चुकी है। हम तीनों लोगों का चेहरा बस में बैठे हुए सारे लोग देख रहे थे। हमारी वजह से काफ़ी ज़्यादा देर भी हो गई थी। हम सब डरे हुए थे, लेकिन हमने इसके बारे में किसी को भी नहीं बताया, वरना लोग हमें पागल समझते। हम लोग चुपचाप बस के पिछली सीट पर जाके बैठ गए जहाँ पर हम पहले बैठे हुए थे, और फिर पूरे टाइम हम एक दूसरे से बात ही नहीं कर रहे थे। हम इतना डरे हुए थे कि हमने एक दूसरे का हाथ पकड़ा हुआ था। धीरे धीरे हमारी trip ख़त्म हुई। पूरी trip के दौरान हम लोग ज़्यादा हंस बोल नहीं रहे थे, बस एक दूसरे से उस घटना के बारे में बात कर रहे थे, क्योंकि हमें हमारी आंखों द्वारा देखी गई चीज़ पर विश्वास नहीं हो रहा था। इस घटना के बारे में फिर हमने किसी को नहीं बताया और फिर हम लोग कभी भी एक साथ trip पर नहीं गए, क्योंकि वो हमारे कॉलेज का एक आखिरी trip था। तो दोस्तों, ये थी trip के द्वारा घटी गई दो घटनाएं। मैं आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक भी करिएगा। मुझे कमेंट करके ये बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी और मैं अगली वीडियो किस टॉपिक पर बनाऊँ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।